इन्होंने 26/11 पर पाकिस्तान को क्लीन चिट दी, कहा कि ये हिंदुओं ने कराया, समझौता में हिंदुओं को दोष देने की कोशिश की। और ये वही फारूक अब्दुल्ला है जो आतंकियों के साथ बातचीत की पैरवी करते हैं, आतंकियों को मासूम बुलाते हैं, पाकिस्तान से हमें पीओके नहीं लेना चाहिए ये कहते हैं क्योंकि पाकिस्तान बहुत ताकतवर है। तो बार-बार पाकिस्तान को क्लीन चिट कैसे मिले और भारत की सेना और भारत के सुरक्षा बलों पर इसका दोष कैसे आए, इसका प्रयास इंडिया अलायंस करता है। और राहुल गांधी क्या करेंगे? राहुल गांधी ने खुद ने सेना पर सर्जिकल स्ट्राइक करने पर खून की दलाली और बालाकोट एयर स्ट्राइक में मुंहतोड़ जवाब देने पर सबूत मांगने का काम राहुल गांधी ने किया है। फारूक अब्दुल्ला और इंडिया अलायंस की पुरानी आदत है कि इस्लामिक जिहाद को हमेशा कवर फायर दिया जाए और ख़ास करके पाकिस्तान प्रायोजित जिहाद को। इन्होंने 26/11 पर पाकिस्तान को क्लीन चिट दी, कहा कि ये हिंदुओं ने कराया, समझौता में हिंदुओं को दोष देने की कोशिश की। इन्होंने पुलवामा पर इनसाइड जॉब कहा सुरजेवाला और congress पार्टी के लोगों ने। और ये वही फारूक अब्दुल्ला है जो आतंकियों के साथ बातचीत की पैरवी करते हैं, आतंकियों को मासूम बुलाते हैं, पाकिस्तान से हमें पीओके नहीं लेना चाहिए ये कहते हैं क्योंकि पाकिस्तान बहुत ताकतवर है, कहते हैं कि पाकिस्तान से बातचीत होनी चाहिए। तो बार-बार पाकिस्तान को क्लीन चिट कैसे मिले और भारत की सेना और भारत के सुरक्षा बलों पर इसका दोष कैसे आए, इसका प्रयास इंडिया अलायंस करता है। आज राहुल गांधी और इंडिया अलायंस को बताना चाहिए, यदि वो फारूक अब्दुल्ला के बयान को देशद्रोही बयान मानते हैं कि भारत की सेना पर वो सवाल खड़े कर रहे हैं, तो उनको इस अलायंस से उनको निकालना चाहिए। पर राहुल गांधी क्या करेंगे? राहुल गांधी ने खुद ने सेना पर सर्जिकल स्ट्राइक करने पर खून की दलाली और बालाकोट एयर स्ट्राइक में मुंहतोड़ जवाब देने पर सबूत मांगने का काम राहुल गांधी ने किया है।